पाली के देसूरी से जहाँ चौथरा माता मंदिर में सेनीलाल बाँध जाने वाले मार्ग पर दलदल और जल भराव से ग्रामीण परेशान हो गए। ग्रामीणों ने बताया कि रोड स्वीकृत होने के बावजूद इस पर डामरीकरण नहीं होने से आवागमन में बेहद परेशानियाँ हो रही है। ग्रामीणों ने बताया कि बारिश के मौसम में इस ग्रेवल रोड पर मिट्टी फिसलन की वजह से कई बार लोगों के साथ में हादसे हो चुके हैं। ग्रामीणों ने बताया कि हमने पीडब्ल्यूडी के उच्च अधिकारियों को अवगत कराया, जिस पर स्थानीय अधिकारी ध्यान नहीं दे रहे, जिससे ग्रामीणों को बेहद परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
हमारे को विधायक साहब ने ये रोड के बारे में बताया था हमने कि यहाँ पूरी गाँव की मवेशी आती जाती है और कई बार तो मवेशी यहाँ गिर गई है, स्लिप रास्ता है, मिट्टी का रास्ता जो गीली हो जाती है, उसके बाद में चलना फिरना बंद हो जाता है। कोई बीमार व्यक्ति भी इधर से कोई व्हीकल लेकर नहीं निकल सकता। इसके बारे में उन्होंने एक्शन साहब से ये स्वीकृत भी करवाया रोड, और स्वीकृत करवाने के बाद में उन्होंने कहा कि भाई एक्शन साहब ने हमको कहा कि हमने सुतार साहब जैन साहब है सालडी में, उनको दे दिया है और आपका काम चालू हो जाएगा।
खबर है जैसलमेर के लाठी क्षेत्र से, जहाँ धोलिया गाँव से निकल रहे राष्ट्रीय राजमार्ग 11 पर सोमवार दोपहर जैसलमेर से रामदेवरा जा रहे यात्रियों से भरी हुई टैक्सी कार के पीछे से भिड़ंत हो गई, जिससे कि टैक्सी में सवार चार यात्री गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को ग्रामीणों के द्वारा लाठी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहाँ से प्राथमिक उपचार के बाद में चारों घायलों को जोधपुर रेफर कर दिया गया। जानकारी के अनुसार जैसलमेर वाल्मीकि कॉलोनी से वाल्मीकि समाज का संघ टैक्सी में सवार होकर बाबा रामदेव समाधि के दर्शन के लिए जा रहा था। इस दौरान लाठी क्षेत्र के धोलिया गाँव पर बने जंप के आगे जा रही कार पीछे से टैक्सी में जा घुसी, जिससे असंतुलित हो गए, जिससे कि टैक्सी में सवार छैलाराम सत्तर वर्ष पुत्र मंगलाराम, मंजू पचपन वर्ष पुत्र पूराराम, तमन्ना तेरह वर्ष पुत्री रमेश, निशा चार वर्ष पुत्री रमेश आदि सभी हरिजन टैक्सी के नीचे गिरने से गंभीर रूप से घायल हो गए। इस दौरान वहाँ पर खड़े गोविंद बिश्नोई और विकास बिश्नोई ने अपने निजी वाहन से सभी घायलों को लाठी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पहुँचाया, जहाँ पर डॉक्टर विशेष थानवी, नर्सिंगकर्मी सहीराम बिश्नोई, दुर्गाराम भील ने सभी घायलों को प्राथमिक उपचार करने के बाद में जोधपुर रेफर किया। वहीं सूचना मिलने पर लाठी पुलिस ने मुख्य आरक्षक खाकूराम मैं जाब्ता मौके पर पहुँचे और पुलिस ने सभी घायलों के बयान लेकर आगे की कार्यवाही शुरू कर दी है।